हे गाइस, कैसे हैं आप सब? I hope आप सब अच्छे होंगे और अपना ध्यान रख रहे होंगे। दोस्तों, आज के इस video में हम एक टॉपिक के बारे में बात करेंगे जो बहुत सारे लोग क्वेश्चन पूछते हैं चैनल पे कि उनको Rrb ज्वाइन करना चाहिए या Ibps. बहुत सारे लोग हैं जिनका दोनों एग्ज़ाम क्वालिफाई कर लेते हैं और फिर वो बहुत कंफ्यूज हो जाते हैं कि हमें ज्वाइन क्या करना है एक्चुअली। तो कोशिश करेंगे इस video में इस क्वेश्चन का आंसर करने का। ऑनेस्टली कोशिश करूँगा मैं, जो भी मेरे पास लिमिटेड नॉलेज है उसको हेल्प करके आप शायद आपकी हेल्प हो जाए। आपको एक होता है, मेरे टाइम पे भी ऐसा था कि मेरा Ibps में भी हो गया था, Rrb में भी हो गया था। मैं काफ़ी कंफ्यूज था कि मैं ज्वाइन क्या करूँ। तो मैं आपकी हेल्प कर सकता हूँ उस पॉइंट पे ताकि आपको शायद थोड़ी बहुत हेल्प मिल जाए। तो चलिए video को शुरू करते हैं। दोस्तों, सबसे पहले आपको समझना पड़ेगा आपकी लाइफ की प्रायोरिटी क्या है। आपकी लाइफ की प्रायोरिटी आपको अपने घर के आसपास रहना आपको ज़्यादा पसंद है या आपको अपनी लाइफ में इंक्रीमेंट ज़्यादा पसंद है, ज़्यादा सैलरी पसंद है, ज़्यादा करियर ग्रोथ पसंद है, अगर ये कह लें तो। तो सबसे पहले आपको डिस्कस सोचना है अपने मन में आपको पसंद क्या है। अगर मेरे से पूछें कि मेरी प्रायोरिटी क्या थी, मेरी प्रायोरिटी थी मुझे मेरे घर के आसपास रहने को मिल जाए, तो आ, वो मेरी प्रायोरिटी थी। तो आपकी प्रायोरिटी क्या है ये आप देख सकते हैं, ठीक है। तो सबसे पहली बात तो ये हो गई। और अब ये हम इसको ऐसे डिस्कस कर लेते हैं कि अब जैसे Rrb मिला, रीजनल रूरल Bank, आपको पता है Rrb एक स्टेट में ही होता है, ठीक है, और एक स्टेट में भी कई आरआरबीज़ हो सकते हैं। तो सबसे पहले आपको ये देखना है कि जहां आप रहते हैं, जिस एरिया में आपका घर है, वहां पे Rrb है। अगर Rrb है और आपको वही Rrb मिल जाती है तो मुझे लगता है Rrb से अच्छी फिर जॉब कोई नहीं है, क्योंकि आपको आपके घर पे रह के आपको काम करने का मौका मिल रहा है। बहुत ही कम जॉब्स हैं जिसमें आपको अपने घर पे रह के जॉब करने का मौका मिल रहा है। ऐसी जॉब शायद ही आपको इतनी ईजीली अवेलेबल हो, गवर्नमेंट जॉब की बात कर रहा हूँ, ठीक है, जहाँ पे वर्क फ्रॉम होम यूजुअली होता नहीं है। तो मान लीजिए आपको होम posting मिल गई, आपने देखा कि मान लीजिए कोई एबीसी Bank है, वो आपके एरिया में ही है, तो एरिया में है तो आरआरबीज़ की एक खासियत है कि जिस भी डिस्ट्रिक्ट में उसमें खूब सारी ब्रांचेस होती हैं, तो होम posting मिलने के चांसेस बहुत ज़्यादा होते हैं Rrb में। तो अगर आपका जो मोटो ये है कि आप अपने घर के आसपास रह के जॉब करना चाहते हैं तो आप Rrb ज्वाइन कर सकते हैं। और आपका मोटो है करियर ग्रोथ, कि आपको जल्दी जल्दी प्रमोशन चाहिए और सैलरी में थोड़ा बहुत ज़्यादा, सैलरी में अगर मैं बात करूँ तो सैलरी में कोई अंतर नहीं होता, salary as it is same होती है। बस अभी एक छोटा सा अंतर हो गया इलेवन बी पी एस के बाद कि अगर क्लर्क की बात करें तो उसको ट्रांसपोर्ट अलाउंस नहीं मिल रहा और ऑफिसर को एक सी सी ए नहीं मिल रहा है अभी Rrb में, और एक अलाउंस है आपका, एक और अलाउंस है वो भी नहीं मिल रहा है। मैं अभी उसका नाम रिकॉल नहीं कर पा रहा हूँ, I think कुछ एजुकेशनल क्वालिफिकेशन रिलेटेड कोई अलाउंस है, मतलब करीब सात सौ रुपये आपको क्लर्क में कम मिल रहे हैं और चौदह सौ रुपये आपको ऑफिसर में कम मिल रहे हैं Rrb में भी, अगर बेसिक सैलरी की सिर्फ सैलरी सैलरी की बात करें। और अलाउंसेज में भाई नो डाउट की ज़्यादा है Ibps में अलाउंसेस, ठीक है, Rrb में अलाउंसेस कम है, तो ये आप देख सकते हैं। तो ये एक अंतर सैलरी का है। अब करियर में क्या है, प्रमोशन Rrb में एज़ कंपेयर टू Ibps अभी स्लो है, बट आरआरबीज़ में भी धीरे धीरे चेंजेस आ रहे हैं और Rrb भी धीरे धीरे एडवांस हो रहे हैं और चीज़ें अच्छी हो रही हैं Rrb में, पहले के मुकाबले बहुत अच्छे हो गए हैं आरआरबीज़, ठीक है। तो फिर वही बोलूँगा, अगर करियर ग्रोथ है तो आप जाइए अपने Ibps में, क्योंकि Ibps में अगर आप क्लर्क हैं तब तो आप अपने होम स्टेट में हैं, लेकिन आप जैसे प्रमोट होंगे आपको आपको खुद भी नहीं पता आपको किस स्टेट में भेज दिया जाए तो आपको दिक्कत हो सकती है, क्योंकि फैमिली हो जाती है, फिर आपके पास आपका सामान है, मतलब वो आपके ऊपर डिपेंड करता है। मैंने फिर बोला कि आपको घर के आसपास रहना पसंद है या आपको कहीं दूर करियर ग्रोथ पसंद है, तो ये आप पे डिपेंड करता है। आ, मुझे लगता है जैसे आप बाहर रह रहे हैं तो उतना ही पैसा खर्च करेंगे जितना घर में रह के बचा पा रहे हैं, तो बात वही हो जाती है कुल मिला के, ज़्यादा कुछ डिफरेंस आता नहीं है। और रही करियर ग्रोथ की बात, तो आर आर बीज़ में भी प्रमोशन होते हैं, थोड़ा सा स्लो है। जो चीज़ आप क्लर्क से ऑफिसर अगर वहाँ पे चार साल में बन जाते हैं तो Rrb में छः साल पे बन जाते हैं। लेकिन फिर आप जे आई बी सी आई बी निकाल लीजिए तो Rrb में भी चार साल में बन जाएंगे, वहाँ और थोड़ा जल्दी बन जाएंगे जे आई बी सी आई बी से, तो ये आप पे डिपेंड करता है। तो धीरे धीरे ये अंतर आ जाता है। तो अगर आप अभी भी कंफ्यूज हैं तो आप ये देख लीजिए कि आपकी प्रायोरिटीज़ क्या हैं, आपको खुद ही आंसर मिल जाएगा, ठीक है। जैसे मेरी प्रायोरिटीज़ मेरे घर के आसपास रहना था, कुछ अपनी फैमिली कंडीशंस होती हैं, तो मैंने Rrb ज्वाइन किया, ठीक है। बहुत लोगों को लगता है कि नहीं करियर ग्रोथ है, उनको बाहर घूमना अच्छा लगता है, तो वो अपना नेशनलाइज Bank भी ज्वाइन कर सकते हैं। ऐसा नहीं है कि नेशनलाइज Bank में आपको घर के पास आने को नहीं मिलेगा, बट थोड़ा सा मुश्किल है क्योंकि ब्रांचेस कम होती हैं। मान लीजिए आपकी सिटी में आप खुद ही देखिएगा, मान लीजिए यूनियन Bank है, कितनी ब्रांचेस होंगी, आप उंगलियों फिंगर टिप्स पे गिन पाएंगे उतनी ब्रांचेस होती हैं। लेकिन किसी Rrb की अगर आप बात करेंगे तो एक एक डिस्ट्रिक्ट में पचास पचास चालीस चालीस साठ साठ ब्रांचें होती हैं, क्योंकि छोटी छोटी ब्रांचेस होती हैं, तो मिलने के चांसेस ज़्यादा हैं क्योंकि ज़्यादा ब्रांचेस हैं। तो ये Rrb उन लोगों के लिए अच्छी है जो अपने घर के पास रहना चाहते हैं। दूसरा बात कर लेते हैं workload का। देखिए workload ऐसे बात करें तो Rrb में बहुत ज़्यादा लोग कहते हैं Rrb ज्वाइन कर लेता हूँ, फिर मैं पीसीएस की तैयारी करूँगा, आईएएस की तैयारी करूँगा, ये करूँगा वो करूँगा। ऐसा मतलब banking job में तो थोड़ा सा मुश्किल है, बाकी करने वाले कुछ भी कर लेते हैं। तो अगर workload की बात करें तो मैं अपने लेवल पे बता देता हूँ जितना मुझे लगता है कि Rrb में भी बहुत ज़्यादा workload है। क्योंकि आप ऐसे समझिए कि जब डायरेक्ट बेनिफिट ट्रांसफ़र का पैसा आता है, यानी कोई भी पैसा जो सरकार लोगों के खाते में भेज रही है, जैसे पीएम किसान निधि हो गया और आपका पेंशन हो गई, वृद्धा पेंशन हो गई, बहुत सारी चीज़ें ऐसी हैं जो आ, सरकार लोगों तक पहुंचाती है, सोशल स्कीम्स हैं। तो सोशल स्कीम्स का सबसे ज़्यादा पैसा कहाँ आता है? आरआरबीज़ में। और अगर किसी को दो सौ रुपये भी निकालना है तो Bank आएगा। क्यों? क्योंकि गाँव में आपकी ब्रांच होगी, आसपास कोई और Bank होगी नहीं, ठीक है, और एटीएम कोई होगा नहीं। अगर उसको दो सौ रुपये भी इंसान को निकालना तो Bank में आएगा। मैं आपको अगर मेरे पास वीडियो अवेलेबल होगा, अभी नहीं है, किसी दिन चैनल पे डाल दूंगा, आपको भीड़ दिखाऊंगा कितनी भीड़ होती है Rrb में। तो आप कभी कभी आपको लगेगा मेला लगा है ब्रांच के बाहर, इतनी भीड़ होती है और आपको सबका काम करना है, ठीक है, आप मना नहीं कर सकते हैं, जितने कस्टमर आएंगे आपको उनके साथ डील करना है। और नेशनलाइज Bank में यही थोड़ा आराम हो जाता है, एटीएम है, ऑनलाइन चीज़ें हैं, ठीक है, आपकी जहाँ ब्रांच है वहाँ पे चार ब्रांचें और हैं, तो कुछ लोगों का इधर अकाउंट है, कुछ वहाँ उधर अकाउंट है, किसी को दो सौ पाँच सौ निकालने हैं तो यूपीआई कर लेता है या एटीएम चला जाता है। पर यहाँ तो अगर दो सौ रुपये भी निकालना तो आदमी ब्रांच आएगा आपके पास, आप पैसा निकाल के उनको देंगे, ठीक है। तो ये दिक्कत एक Rrb में आ जाती है कि अगर कोई डायरेक्ट बेनिफिट ट्रांसफ़र का पैसा आता है तो आप बहुत परेशान होने वाले हो, इतना काम कि आप थक जाओगे पूरे दिन शाम तक। वैसे भी banking सेक्टर में काम तो है ही।
तो ये बात हो गई आपके अभी तक कि आप चूज़ क्या करें। मैंने आपको एक छोटा मोटा आइडिया दे दिया, ठीक है। और अब नेशनलाइज Bank में क्या है, वहाँ पे थर्ड पार्टी के थोड़ा सा ज़्यादा वो है कि आपको थर्ड पार्टी बिजनेस भी ला के देना है, बहुत सारे इंश्योरेंस हैं वो कराने हैं, बट वो ऑफिसर का काम है। क्लरिकल लेवल पे देखें तो उतना काम नहीं है, बट यहाँ पे क्लरिकल लेवल पे भी बहुत काम है, क्योंकि स्टाफ Rrb में कम है तो काम तो आपके पास Rrb में भी अच्छा खासा है, ठीक है। बस ये है कि थोड़ा सा ब्रांचेस टाइमली Rrb में बंद हो जाती हैं तो वहाँ पे थोड़ा सा आप बच सकते हैं, बाकी काम तो दोनों जगह बहुत ज़्यादा है। आपको मैनेज दोस्तों ये छोटी सी जानकारी आपको अच्छी लगी होगी, हेल्पफुल लगी होगी।
I hope करना पड़ेगा।
अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो, हेल्पफुल लगा हो तो चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, वीडियो को लाइक करिएगा और दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर करिएगा। और कोई भी आपकी अगर क्वेरी हो तो नीचे कमेंट में, में ज़रूर लिखिएगा, मैं उसको ज़रूर से ज़रूर रिप्लाई करूँगा। और हमारे साथ ऐसे ही जुड़े रहिए। फिर मिलते हैं, जय हिंद।